हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। अगर आप लोग ये लेक्चर यूट्यूब पे देख रहे हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लेना, और अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना। हम लोग बात कर रहे हैं crash course for railway NTPC and group D के बारे में। इसमें हम लोग बात कर रहे हैं 500 plus MCQs on general science physics. यहाँ पे सिर्फ फिजिक्स से रिलेटेड 500 प्लस क्वेश्चंस देखेंगे और इसका ये सेट थ्री है। क्या है? सेट थ्री है। और हर सेट में मैं आप लोगों को 20 क्वेश्चंस क्लियर करता हूँ, 20 क्वेश्चंस समझाता हूँ। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन किया था और काफी लोगों ने आंसर किया था। जिसने भी आंसर किया था सभी का आंसर सही था, और जिसने आंसर नहीं किया था या इग्नोर किया था, आप सभी लोग आंसर किया करो, क्योंकि जब आप टाइप करते हो, लिखते हो, राइट करते हो तो आपको ज़्यादा अच्छे से वो याद होगा और वो लाइफ टाइम के लिए याद होगा, तो फायदा आपको ही है। चलो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 देखो क्या है। Which of the following is also called blue planet. अब ये सभी लोगों को पता है कि ब्लू प्लैनेट किसको बोलते हैं, नीला ग्रह किसको बोलते हैं, तो ये बोलते हैं अर्थ को। अर्थ को जब स्काई से देखा जाता है, स्पेस से देखा जाता है, मून से देखा जाता है, तो अर्थ आपका नीला दिखाई देता है, तो इसीलिए इसको ब्लू प्लैनेट बोलते हैं। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि अर्थ आपका ब्लू क्यों दिखाई देता है, नीला क्यों दिखाई देता है, तो ये आपका वाटर की वजह से नीला दिखाई देता है, वाटर की वजह से नीला दिखाई देता है। 71% वाटर है ना, तो वाटर की वजह से अर्थ आपका नीला दिखाई देता है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B. Question number 42 देखते हैं। इस क्वेश्चन को आप लोग रट जाना, अगर इसका एक्सप्लेनेशन समझोगे तो काफी ज्यादा टाइम लगेगा, लेकिन मैं छोटा सा ट्रिक आपको बता देता हूं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। If the radius of the earth is reduced by half, then the day night on the earth would be. ध्यान से सुनो क्या कह रहा है, अगर रेडियस अर्थ का हाफ कर दिया जाए then the day night on the earth would be. अब इसका मतलब क्या समझे, तो इसका राइट आंसर होगा सिक्स आवर्स। क्या होगा? सिक्स आवर्स। लेकिन ये मैंने कैसे किया, तो मैं इसका छोटा सा ट्रिक बता देता हूँ। वैसे अगर डिटेल देखोगे तो एंगुलर मोमेंटम को कंजर्व करना पड़ता है, तो हम लोग उतना ज्यादा नहीं देखेंगे। इसका ट्रिक ये है कि जितना से रिड्यूस करोगे ना, जितना से रिड्यूस करोगे उसका स्क्वायर करके 24 में डिवाइड कर देना। जैसे कि ये हाफ है, हाफ है, हाफ है, तो हमने क्या किया, इसका स्क्वायर किया, तो इसका स्क्वायर किया तो कितना आया, 4 आया। और इस 24 में 4 से डिवाइड कर देंगे तो 6 आवर्स मेरा आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे बाई थ्राइस रहता, ध्यान से समझो, क्वेश्चन अगर चेंज कर दे, अगर यहाँ पे थ्राइस रहता तो आप क्या करते, 3 का स्क्वायर करते 9 होता और 24 बाई 9 आवर्स आंसर हो जाता। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है, आपको ये समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो क्वेश्चन को याद कर लो। मैंने ये टेक्निक इसलिए आपको बता दिया कि अगर थ्राइस कर दे, क्वार्टर कर दे, हाफ कर दे, वन बाई सिक्स कर दे, वन बाई एट कर दे, वन बाई नाइन कर दे, तो भी आप क्वेश्चन बना लोगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मान के चलो वन बाई नाइन कर देगा तो क्या करोगे, 9 का स्क्वायर करोगे, 81 आ जाएगा, 24 में 81 से डिवाइड करोगे और जो आएगा उतना टाइम का ही मेरा डे नाइट होगा। चलो question number 43, the planet Pluto has been abandoned from the group of conventional planets and kept in the group of dwarf planet by a summit conference held in. अब देखो, मैंने आपको इससे पिछले लेक्चर में एक क्वेश्चन बताया था कि प्लूटो का नाम चेंज किया गया था, तो वो आपका पेरिस में हुआ था। कहाँ हुआ था? पेरिस में हुआ था। मैंने आपको बताया था कि याद करना, प्लूटो का नाम जो चेंज किया गया था वो कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ था? वो पेरिस में हुआ था। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या है? यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्लूटो को हटा दिया गया, बता दिया गया कि प्लूटो मेरा प्लेनेट नहीं है, अब से वो ड्वार्फ प्लेनेट रहेगा। तो ये कहाँ पे हुआ? तो ये हुआ आपका पराग में। कहाँ पे हुआ? पराग में। तो इस क्वेश्चन का आंसर इसमें और पेरिस में कंफ्यूज मत करना, मैं बार बार बता रहा हूं। ये आपका यहाँ पे पराग में जो कॉन्फ्रेंस हुआ था, यहाँ पे प्लूटो को हटाया गया था, और पेरिस में जो कॉन्फ्रेंस हुआ था यहाँ पे प्लूटो का नाम चेंज किया गया था। और ये दोनों question one of the most important questions है जो एग्जाम में अक्सर आते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज के बाद आप इसको गलती नहीं करोगे, मिस्टेक नहीं करोगे। आप लोग देख रहे हो सेट 3, अब ये आप लोगों की ड्यूटी है कि सेट 1 सेट 2 में मैंने जितना चीज बताया है आप लोगों को याद होना चाहिए। अगर याद है बहुत बढ़िया, अगर नहीं याद है तो ये गलती आप लोगों की है। कल होकर के ये मत बोलना कि सर ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता था। Question number 44, Which of the following planet is the nearest to the earth. ध्यान से समझो क्या है, which of the following planet is the nearest to the earth. अब देखो इसमें इतना ज्यादा वेराइटी है ना नंबर ऑफ क्वेश्चंस का, आपको पता ही है नंबर ऑफ प्लेनेट एट है, एट प्लेनेट का अपना अपना ऑर्डर है, साइज के हिसाब से अपना अपना ऑर्डर है। कैसे याद करोगे, इम्पॉसिबल है ये लर्न करना। इसीलिए मैंने आपको ट्रिक बताया था, उस ट्रिक को अगर आप लोग अच्छे से कर लेते हो तो आप लाइफ में कोई सा भी क्वेश्चन सोलर सिस्टम से रिलेटेड, प्लेनेट से रिलेटेड गलत नहीं करोगे। मैंने आपको क्या बताया था, my very educated mother just served us noodles. आपको अगर पता है तो अब बताओ अर्थ के बगल में कौन है? अर्थ के बगल में है आपका वेनस। अर्थ के बगल में है आपका वेनस। और आप बोलोगे सर मार्स भी तो है ना, आप बोलोगे सर मार्स भी तो है, तो जी हाँ वेनस भी है और मार्स भी है, लेकिन यहाँ पे नियरेस्ट बोला है ना, तो यहाँ का डिस्टेंस और यहाँ का डिस्टेंस में डिफरेंस है, यहाँ का डिस्टेंस और यहाँ के डिस्टेंस में डिफरेंस है, इसलिए आप लोग इसको समझ जाओ कि वेनस आपका नियरेस्ट है और इसीलिए इस दोनों को जुड़वा बहन भी बोलते हैं, ट्विन सिस्टर भी बोलते हैं, अक्सर पूछा जाता है। तो अर्थ और वेनस, अर्थ और वेनस, अर्थ और वेनस, दो बार तीन बार रिपीट करो मेरे साथ, अर्थ और वेनस ये जुड़वा बहन है और अर्थ से नियरेस्ट प्लेनेट आपका वेनस है। आज के बाद आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44 का option B is the right answer. अब देखो 45, the earth has the size among all the planet. अब मैंने क्या बताया था, ट्रिक क्या था? ट्रिक था my very educated mother just served us noodles. और जब साइज के हिसाब से बात हो, जब साइज के हिसाब से बात हो तो just served us noodles and electronic voting machine mom, machine M A mom. अब बताओ, यही ट्रिक मैंने बताया था ना। अब आपको क्या करना है, साइज के हिसाब से इसका काउंटिंग करना है, तो आप साइज के हिसाब से काउंटिंग करो। First number, second number, third number, fourth number, fifth number. Just served us noodles, चार ऐसे ही हो गया। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मॉम, आठ हो गया total number of planet. Earth पांचवा नंबर पे है, अर्थ का रैंक है फिफ्थ। नहीं समझ में आए रिपीट करो, क्योंकि ये काफी जरूरी है। पॉइंट वन पॉइंट टू से पॉइंट जीरो जीरो थ्री से सिलेक्शन छूट जाता है और इस टाइप का क्वेश्चंस आप अगर छोड़ देते हो तो बहुत बड़ा गलती करोगे लाइफ में, याद रखना। एक नंबर आपको ऐसे ही दे देगा, अगर गलत होता है तो पॉइंट थ्री थ्री ऊपर से माइनस चला जाएगा, तो कितना का डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। इसीलिए याद करो इसको। पिछला लेक्चर देखो, मैंने ट्रिक बताया है, वहां नहीं समझे तो यहाँ समझो, लेकिन ये एनी हाउ आपको कंप्लीट करना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस हमेशा आते हैं। चलो, the largest satellite of the planet Jupiter is, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आ गया। फिफ्थ क्वेश्चन नंबर 46 है, जुपिटर का लार्जेस्ट सैटेलाइट का क्या नाम है? आप लोगों को पता ही होगा, गैनिमीड। चलो, ये आसान सा क्वेश्चन था। Question number 47, the largest satellite of the planet Saturn. अब जो बता रहा हूं हर क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, आपको आता है बहुत बढ़िया, उसके साथ जो मैं कंसेप्ट दे रहा हूं उसको लर्न करो। आपका जुपिटर का ये हो गया और सैटर्न का टाइटन हो गया, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 48 देखो, the stratosphere is said to be ideal for flying jet aircraft because, ध्यान से समझो क्या मैंने बताया था, the strong man, the strong man triceps, triceps explodes. ये मैंने आपको एक टेक्निक बताया था ना, ये है ट्रोपोस्फेयर, ये है स्ट्रेटोस्फेयर, ये है मेजोस्फेयर, ये है थर्मोस्फेयर या आयनोस्फेयर और ये है एक्सोस्फेयर। मैंने बताया था ना इसको सीरियली याद करने का टेक्निक। और हिंदी वालों के लिए क्या बताया था, छोड़ सबको मैं आया बाहर। इसका मतलब क्या होता है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। तो ये मैंने बताया था। तो आपका ये सेकंड वाला जो एटमॉस्फेरिक लेयर है ना, स्ट्रेटोस्फेयर, इसी में आपका एरोप्लेन वगैरह फ्लाई करता है। तो what is the reason behind this कि इसी में आपका एरोप्लेन फ्लाई करता है। तो इसका सबसे सूटेबल आंसर है कि यहाँ पे बादल वगैरह नहीं होता। जब आप फ्लाइट से जर्नी करोगे, एरोप्लेन से जाओगे, तो आप देखना आप बादल के ऊपर में ट्रेवल करोगे, बादल आपके नीचे में रहेगा, बादल आपको दिखेगा। तो यही आपका मेन रीजन है, absence of the clouds and other weather phenomena. जब आप जाओगे ना, कभी जाओगे फ्लाइट से तो देखना नीचे बारिश होती रहती है, लेकिन ऊपर आपको सनलाइट मिलेगा, ऊपर आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा, ऊपर ना तो बादल मिलेगा ना तो बारिश मिलेगा। जब आप लैंड करोगे, नीचे की तरफ आओगे, तब आपको फिर से बारिश मिलेगा या बादल मिलेगा। हम लोग बादल के ऊपर फ्लाई करते हैं। तो ये सिंपल सा रीजन है कि of the absence of the clouds and other वेदर फेनोमेना, ये आपका वहां पे नहीं होता है, एब्सेंट रहता है। चलो क्वेश्चन नंबर 48 का आंसर, और one of the most important question था ये। अब देखो question number 49, who had invented the planet Uranus. अब यूरेनस है और आपको बताना है कि प्लूटो का खोज कौन किया था, प्लूटो का इन्वेंट कौन किया था, इसका इन्वेंशन कौन किया था, इसका डिस्कवरी कौन, इन्वेंशन नहीं कह सकते हो एक्चुअली, डिस्कवरी कह सकते हो। इन्वेंट होता है जैसे कि कोई चीज बनाया जाता है उसको बोलते हैं इन्वेंट करना, और डिस्कवरी बोलते हैं कि जो पहले से एग्जिस्ट है और हम लोग उसको खोज के निकालते हैं उसको डिस्कवरी बोलते हैं। जैसे कि India is discovered by Vasco da Gama होगा, not India is invented by Vasco da Gama, ठीक है, ये चीज भी पता होना चाहिए। तो हु हैड, यहाँ पे ये गलत है, डिस्कवर्ड होगा प्लेनेट यूरेनस, तो इसका राइट आंसर होगा विलियम हार्सेल। आपको बताना है कि प्लूटो का खोज कौन किया था, ये आप लोगों को कमेंट करना है। और जो क्वेश्चन आ गया आपके सामने में वो हमेशा के लिए याद होना चाहिए। अब देखो ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, the planet whose relevance as a planet has been ended, मतलब क्या बोला जा रहा है इस क्वेश्चन में कि प्लैनेट को हटा दिया गया, जो आज के बाद ये प्लैनेट नहीं रहेगा क्योंकि ये प्लैनेट का क्राइटेरिया जो है वो फुलफिल नहीं करता है। तो आपको पता है कि प्लूटो को हटा दिया गया, पहले 9 प्लैनेट्स था अब 8 है। तो आपको क्या किया गया, प्लूटो को हटा दिया गया। तो कहाँ पे ये डिसीजन लिया गया था, मैंने बताया ना कहाँ पे डिसीजन लिया गया था, तो पराग में लिया था। तो कभी ये क्वेश्चन पूछेगा और कभी ये क्वेश्चन पूछेगा कि प्लूटो को हटाया गया था और नाम चेंज करके क्या रखा गया था और कहाँ रखा गया था, ये क्वेश्चन भी आपको याद रखना है। Question number 51, the back part. अब हम लोग मून से रिलेटेड 3 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो एग्जाम में अक्सर आते हैं। The back part of the moon is always calm and dark which is called. Moon का जो बैक पार्ट होता है जो डार्क होता है उसको बोलते हैं सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। याद रखना 51 का option number A is the right answer. चलो क्वेश्चन नंबर 52 देख लेते हैं। आपका मोस्ट एलिवेटेड प्लेस जो होता है मून पर, मून का मोस्ट एलिवेटेड प्लेस जो है उसका नाम क्या है? मून के सरफेस पे जो मोस्ट एलिवेटेड प्लेस है, जैसे यहाँ पे पहाड़ है ना, उसी तरह वहां पे जो है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है लेबनिट्ज माउंटेन। ठीक है, माउंटेन तीनों में है इसलिए दिक्कत हो जाएगा, ये नाम याद रखना। चलो क्वेश्चन नंबर 53 देखते हैं। The area of the moon surface where there is no possibility of the occurrence of water. Moon के सरफेस पे जो एरिया है जहां पे ऑक्यूरेंस ऑफ वाटर का कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको क्या बोलते हैं? ओशियन ऑफ स्टॉर्म्स। क्या बोलते हैं? ओशियन ऑफ स्टॉर्म्स। तो 53 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए, तीनों याद रखना। चलो क्वेश्चन नंबर 54, ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था और काफी लोगों ने कमेंट किया था कि the sky appears black from the moon, moon से स्काई ब्लैक दिखता है, क्यों? लैक ऑफ एटमॉस्फेयर। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर नहीं है, एटमॉस्फेयर रहेगा। आप बताओ अर्थ से स्काई ब्लू क्यों दिखता है? अर्थ से स्काई ब्लू इसलिए दिखता है कि एटमॉस्फेयर है, जिसकी वजह से स्कैटरिंग होता है और ब्लू लाइट हम लोगों के आंख के पास पहुंचता है, जिस वजह से हम लोगों को स्काई ब्लू दिखता है। लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा गया स्पेस से या मून से स्काई कैसा दिखेगा, तो वहां पे एटमॉस्फेयर नहीं है। जब एटमॉस्फेयर है ही नहीं तो स्कैटरिंग कैसे करेगा, किससे करेगा? और यही रीजन है कि हम लोगों को ब्लैक दिखता है। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 54, हर एक चीज पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 55 है, the value of escape velocity on the moon surface. Moon के सरफेस पे एस्केप वेलोसिटी कितना होता है? तो इसका आंसर होगा 2.38 kilometre per second. One of the most important question याद कर लेना। अब आप लोगों को कमेंट करना है कि अर्थ के सरफेस पे, अर्थ के सरफेस पे कितना होता है एस्केप वेलोसिटी का वैल्यू। आप लोगों को कमेंट करना है, कमेंट करोगे याद हो जाएगा, नहीं करोगे दो दिन बाद भूल जाओगे। और एक चीज आप लोगों को कमेंट करना है कि एस्केप वेलोसिटी क्या होता है, इसका डेफिनेशन आप लोगों को कमेंट करना है। एस्केप वेलोसिटी क्या होता है, क्या समझते हो एस्केप वेलोसिटी से, अर्थ के सरफेस पे एस्केप वेलोसिटी का वैल्यू कितना होता है, ये दो क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट करो। और एक क्वेश्चन शायद मैंने इससे पीछे पूछा है, उसका आंसर कमेंट करो। Question number 56, which one of the following planet has the maximum value of escape velocity? क्या है? देखो एस्केप वेलोसिटी का एक फॉर्मूला होता है, इसके बारे में मैं डिटेल्ड में बाद में बताऊंगा। Two G M by R ये फॉर्मूला होता है। तो यहां से समझोगे मास, मास जिसका सबसे ज्यादा होगा उसका वैल्यू ऑफ मैक्सिमम होगा, उसका एस्केप वेलोसिटी का वैल्यू मैक्सिमम होगा। तो जुपिटर है आंसर, जुपिटर है। ये मैंने इसलिए आपको बताया कि फॉर्मूला याद रहे या ना रहे, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे मास है और मास से आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपका एस्केप वेलोसिटी, तो मास ज्यादा रहेगा तो इसको एस्केप वेलोसिटी का वैल्यू ज्यादा होगा।
तो आपको याद रहेगा कि जुपिटर का मास ज्यादा है। चलो क्वेश्चन नंबर 57 देखते हैं। Which one of the following has minimum value of escape velocity on its surface? अब बताओ, आप बोलोगे कि सर मरकरी सबसे कम है तो इसका हो जाएगा, लेकिन नहीं, यहाँ पे मून ऑप्शन में है, मून होगा आंसर। यहाँ पे मून का एस्केप वेलोसिटी का वैल्यू है 2.38 किलोमीटर पर सेकेंड और, और मरकरी का है 4.25 किलोमीटर पर सेकेंड। तो ये डाटा आप लोग याद रखना। तो मून पे value of escape velocity minimum होता है। चलो क्वेश्चन नंबर 58, what portion of the moon is invisible from the earth surface? काफी लोग जल्दी जल्दी में गलत कर देते हैं। देखो मून है ना, मून है ना, तो विजिबल और इनविजिबल दोनों आपको पता होना चाहिए। विजिबल और इनविजिबल दोनों पता होना चाहिए। कभी क्वेश्चन आपसे विजिबल पूछ देगा और कभी क्वेश्चन आपसे इनविजिबल पूछ देगा। तो 59% जो है पोर्शन मून का हम लोग देखते हैं, तो कॉमन सेंस लगाओ 41% हम लोग नहीं देखते हैं। तो आपको ये दोनों पता होना चाहिए। क्वेश्चन का आंसर करते टाइम देख लेना कि विजिबल पूछ रहा है या इनविजिबल पूछ रहा है। इनविजिबल पूछ रहा है 41 आंसर कर दोगे, ठीक है। चलो अगर विजिबल पूछता 59 आंसर कर देते। क्वेश्चन नंबर 59 है, at present how many planets are in existence invisible. यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, how many planets are in existence, total 9 था, प्लूटो को बाहर कर दिया गया, अब कितना बचा, 8 बचा। तो हम लोगों का right answer option number B 8 हो जाएगा। How many planets are in existence, 8। चलो question number 60, the astronaut who landed और stepped down first on the surface of moon. अब यहाँ पे अगर ऑप्शन में राकेश शर्मा भी यहाँ पे कर दिया जाता तो काफी लोग 50% लोग गलत कर देते इस क्वेश्चन का आंसर। आपको कंसेप्ट पूरी तरह से क्लियर रखना है। ये स्पेस में गया था, ये स्पेस में गया था फर्स्ट, पहली बार, सबसे पहली बार स्पेस में गया था राकेश शर्मा। लेकिन, लेकिन मून के सरफेस पे पैर किसने रखा था सबसे पहले, तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने मून के सरफेस पे सबसे पहले पैर रखा था, ठीक है। टोटल मैंने 60 क्वेश्चंस कवर किया है अभी तक, टोटल सेट 1, सेट 2 और सेट 3 मिला करके। और अगर आप इस 60 क्वेश्चंस का कंसेप्ट लर्न करते हो, मोर देन 300 प्लस क्वेश्चंस का कंसेप्ट आपको लर्न हो जाएगा, ठीक है। और एग्जाम में कोई सा भी क्वेश्चन यहाँ से अगर आता है जितना मैंने आपको बताया है, तो आप आसानी से मार्क करके आ जाओगे। चलो थोड़ा सा शेयर करो, व्यूज नहीं आते हैं, डिमोटिवेशन मिलता है।
व्यूज आएंगे, मोटिवेशन मिलेगा। तो ये आप लोगों की ड्यूटी है कि आप लोग थोड़ा सा शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक आप लोग अच्छे से रहो और मन से एग्जाम का तैयारी करते रहो। Bye, thank you.